हमारे हमारे धर्म पर बार बार वो हमला करते हैं तो हम विकास को लेकर चाटेंगे।
नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है PIYush RAI और आप देख रहे हैं THE QUESTIONHOUR Bharat. अभी अभी जो क्लिप आपने देखी, ये क्लिप बिहार की है। ये क्लिप बिहार के चुनाव में आ, जनता का मन जानने के लिए एरियाज में घूमते हुए रिपोर्टरों ने ली है। और जब मुस्लिम एरिया में पहुँचे, जहाँ पे डोमिनेंस ज़्यादा है उनका और वोट बैंक शिफ्ट होता रहता है या फिर समीकरण कुछ और है, तो उनसे क्या क्या पूछा गया वो मैं बाकी हिस्सा भी दिखाऊंगा, लेकिन ये वो ऐसा हिस्सा था और इसके अलावा एक हिस्सा और है। तो इस हिस्से में जो आपने छोटा वाला हिस्सा देखा उसमें साफ बात है, अगले को आपने कहते हुए सुना कि हमारा मजहब खतरे में है तो हम विकास को चाटें। बहुत क्रिस्टल क्लियर था, ऑडियो भी क्लियर थी, वीडियो भी क्लियर थी, कोई ये भी नहीं कह सकता कि मॉर्फ्ड है। और जो लोग मेरे यूट्यूब चैनल पे कमेंट में लाइव में ये कहते हैं कि कुछ ऐसे हैं सब नहीं, तो ठीक है, मैं कुछ को फिर पकड़ के ले आया। तो ऐसे कुछ कुछ करते करते बहुतों में कुछ कुछ हैं और कुछ ज़्यादा तादाद में हैं। अगर एक जगह भीड़ दस लोगों की है तो नौ लोग उसमें से कुछ हैं, ये वही हैं, वो जो कुछ हैं वही हैं। और आप सोच रहे होंगे कि उसके चाटे वाले बयान पे आ, किसी ने समर्थन किया या विरोध किया, तो बता दूं कि जितने लोग ग्रुप में थे वहाँ पे खड़े थे वो सब खुश थे, समर्थन कर रहे थे कि हाँ हमें एक मजहबी लीडर चाहिए, हमारा मजहब खतरे में आ गया। ठीक,
हमारे हमारे धर्म पर बार बार वो हमला करते हैं तो हम विकास को लेकर चाटेंगे। आज नया नया लागू कर रहा है, एनआरसी लागू कर रहा है, मदरसों में लागू कर रहा है, कुरान की तालीम नहीं होना चाहिए। तो ये क्या है? ये इस्लाम पर, मुसलमानों पर हमला हो रहा है। ठीक है, सारी दुनिया के मुसलमान फ्रांस के खिलाफ बोल रहा है और ये modi सरकार बोल रहा है कि नहीं हम आपके साथ हैं, तो ये हम समर्थन दे रहे, तो इससे क्या जाहिर होता है?
अब इनकी चिंता क्या थी बाबा की, जो कह रहे थे कि विकास को हम चाहते हैं, कि अब ये चाहते हैं कि जो भारत की सरकार है इनके हिसाब से काम करे जैसे आज तक 2014 से पहले चलती थी। ये चाहते हैं कि भारत सरकार इनके उस हिसाब से काम करे जैसे भारत की सरकार इनको अपीज करने के लिए, इनको खुश करने के लिए चलती थी। ये चाहते हैं कि भारत की सरकार उस तरीके से काम करे 2014 से पहले जैसे करती थी, जो इसराइल से रिश्ते बनाते हुए भी इसराइल के प्राइम मिनिस्टर से ओपनली नहीं मिलती थी और अगले ने तो सीधा गले लगा लिया और भारत में बुला लिया। ये चाहते हैं कि भारत की सरकार उस तरह काम करे कि इन जिहादी आतंकवादी अटैक्स को जो फ्रांस में हुआ, जो ऑस्ट्रिया में हुआ, वियना में, इस सारे अटैक्स को भारत की सरकार सपोर्ट करे, गवर्नमेंट्स का अपोज करे, टेररिज्म के साथ हो जाए भारत सरकार, तभी खुश हो जाएंगे। इनके मजहबी टेररिज्म के साथ हो जाए तभी खुश हो जाएंगे। और अगर नहीं होंगे तो ये ये प्रूव करना चाहते हैं कि जहाँ जहाँ हमारी मेजोरिटी होगी धरती के जिस कोने में, वहाँ हम इन सेकुलर्स को भी नहीं पूछेंगे, हमारे मजहब के नेता को खड़ा करेंगे क्योंकि हमारा मजहब खतरे में आ रहा है और ये लोग हमारे मजहब के लिए काम करेंगे। तो फिर बयान तो ऐसे ही आएंगे कि अब विकास को चाहते हैं, क्योंकि इनको विकास से कोई मतलब नहीं है, इनको सिर्फ गज़वाए हिंद से मतलब है। पहले मेजॉरिटी बनानी है, जब तक हम माइनॉरिटी में उस सेकुलर के साथ रहेंगे जो हमें अपीज कर रहा है, जब हम मेजॉरिटी में आएंगे तो उस सेकुलर को भी लात मार देंगे और सिर्फ अपने मजहबी लीडर को खड़ा करेंगे। ये सच है, ये फैक्ट है।
हम उसी को खड़ा करेंगे और उसके बाद चुनौती देंगे कि जो भी एंटी bjp काम करेगा हम उसके साथ हैं।
सरकार एंटी bjp जो भी गवर्नमेंट बनेगी, ये जो एआईएम की पार्टी है जिन लोगों को हम लोग वोट देंगे उनसे पहले मुआहदा करवाएंगे कि आप जो है जीतने के बाद वहां जाके एंटी गवर्नमेंट जो भी मानी bjp का गवर्नमेंट, एंटी bjp जो भी गवर्नमेंट स्टैब्लिश होगी उसको आप सपोर्ट करेंगे। इसी उम्मीद, इसी भरोसा के साथ हम लोग जो है एआईएम को वोट देंगे।
एक बात ये बताइए,
बताइए कुछ।
कहते हैं कि मुसलमान सबसे पहले उनको वोट करते हैं जो bjp को हराता है, दूसरा उनको वोट करते हैं जो उनका सबसे प्रिय होता है, तीसरा देखते हैं कि सरकार किसकी बन रही है।
हाँ, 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 हम्म,
ऐसी स्थिति में आपको लगता है कि इस इलाके में, सीमांचल में ओवैसी जो कोशिश कर रहे हैं वो किसी तरह से rjd को नुकसान भी पहुंचता है?
हाँ, नहीं, किसी तरह से नुकसान नहीं पहुंच रहा है। यहाँ लोग जो है मिलजुल के जहाँ पल्ला भारी तेजस्वी का है वहाँ लोग एमआईएम के लोग थोड़ा पीछे हट करके तेजस्वी को सपोर्ट कर रहे हैं। जहाँ पे एमआईएम के लोग अगर जीत रहे हैं वहाँ तेजस्वी के लोग पीछे हैं, एमआईएम को।
ठीक, तो इनके पास दो ही रुख है। तो बिहारी जनता को मैं कहना चाहता हूँ, अगर कोई बिहार से देख रहा है, मेरी अल्टीमेट रिक्वेस्ट ये है कि साहब समीकरण बदल चुके हैं बिहार में या पूरे देश में, जहाँ जहाँ आपको, आपको पता होगा कि कौन सी आबादी किसकी कितनी है। तो आप ये मान के चलिए कि जब से फ्रांस की घटना हुई है और जब से उस घटना पे भारत का जो स्टैंड आया है, रुख आया है कि हम फ्रांस के मैक्रोन के साथ हैं, वहाँ के राष्ट्रीय अध्यक्ष के साथ हैं, ना कि इस जिहादी आतंकवादी हरकत के साथ, जो कि कहती तो है कि ये मजहब शांति प्रिय मजहब है, ट्रुथ का मजहब है, लेकिन गला काट देती है और फिर कहती है हमें शांति ऐसे चाहिए। वो मुझे परेशान कर रहा था, मेरे धर्म को खतरे में डाल रहा था, मजहब को खतरे में डाल रहा था, मैंने उसका गला काट दिया, पर है तो ये शांति का मजहब। इतना बड़ा ढोंग साहब बिहार वाले कैसे बर्दाश्त करके पचा के रह जाएंगे? बिहार वाले इतने तो कमज़ोर हैं नहीं, है ना। और इन लोगों ने उन्हें कमज़ोर समझने की बहुत ज़्यादा गलती कर दी। तो मैं चाहता हूँ, मेरी एक रिक्वेस्ट है कि जो नज़रिया इनका है बिहार में वोट देने का, जो नज़रिया इनका है बिहार में आ, सरकार बनाने का, सत्ता में जिस व्यक्ति को लाने का, आ, अपने एरिया में जिस व्यक्ति को चुनने का, आपको भी इनसे थोड़ी सीख लेनी चाहिए। आपको भी समझना पड़ेगा कि इनको ये यकीन हो रहा है, इनको ये मतलब विकास डेवलपमेंट से वैसे भी इनको कोई मतलब नहीं है, क्योंकि टैक्स पेयर कोई और है और उपभोक्ता, उसका लाभ उठाने वाला कोई और है। तो आप जो लोग टैक्स पेयर्स हैं, आपको ये समझने की ज़रूरत है कि कब तक आप आंख बंद करके अपने खून पसीने की कमाई का एक बड़ा हिस्सा ऐसे लोगों को पालने में गुजारेंगे जो अल्टीमेटली ऐसी पावर चाहता है जो आपको नुकसान पहुंचाएगी भविष्य में और इनकी मनमानी को चलने देगी, उसको सपोर्ट करेगी। इस वीडियो के एंड में एक बात मैं कहना चाहता हूँ, और जो बात मैं कहना चाहता हूँ उसको हमेशा ध्यान रखिए और उस पर विचार करिए, बस सुन के मान मत लीजिए, विचार करिए कि भारत में डेमोक्रेसी, लोकतंत्र, जनता की जब तब तक ही चलेगी जब तक वो जनता सनातनी है, हिंदू है। मेजॉरिटी में, मेजॉरिटी में जब तक हम 80% 100% हैं, एक नंबर दे रहा हूँ, एक हाइपोथेटिकल नंबर दे रहा हूँ, क्योंकि अब हम लोग धीरे धीरे कम हो रहे हैं, वो लोग धीरे धीरे बढ़ रहे हैं, ठीक। जब तक हम मेजॉरिटी में हैं तब तक आप डेमोक्रेसी का रोना रो भी सकते हैं, अगर आपको लगता भी है कि खतरे में है, अगर आपको लगता भी है कि modi ने खतरे में डाल दिया है, ठीक। लेकिन अगर जहां ये मामला सिक्सटी फोर्टी आया, आपको एहसास होने लग जाएगा। जहां ये मामला फिफ्टी फिफ्टी आया, आपका जीना मुश्किल हो जाएगा। जहां ये मामला उधर सिक्सटी पहुंच गया और आप फोर्टी रह गए, आपकी उल्टी गिनती शुरू हो जाएगी। जैसे पाकिस्तान में जो थर्टी परसेंट थे माइनॉरिटी में, हिंदू या नॉन मुस्लिम्स, थर्टी का तीन होके रह गए। इनकी मानसिकता वहीं नज़र आ गई कि आप मेजॉरिटी में हैं तो आप कैसे पालेंगे माइनॉरिटी को। तो ये लोग हमें ज्ञान ना दें। अभी आके बोलेंगे भाई पाकिस्तान तो कुछ अलग चीज़ है, पाकिस्तान की मत बात करो, पाकिस्तान में ये वो। वहाँ भी इस्लाम की चलती है, वहाँ भी कुरान की चलती है, वहाँ भी टोपी वाले ही रहते हैं, वहाँ भी आपके जैसे ही लोग रहते हैं, और वहाँ भी यहीं से गए हुए लोग हैं, आप ही के पूर्वज हैं, आपके वो पूर्वज जो मांग रहे थे पाकिस्तान और वो रह गए, और उनके ही कुछ संगी साथी चले गए, और कुछ गए, बहुत छोटी तादाद में गए। असली मांगने वाले आज भी हैं, और इसलिए देश रोज इस खतरे को महसूस करता है कि कभी भी टुकड़े हो सकते हैं, कभी भी मजहब के आधार पे रोज मांगे होती हैं, अलग अलग सेक्टर से मांगे होती हैं कि हमें एक नया मजहब चाहिए, हम नहीं रह सकते। जब ये सोच आज पैदा हो ही रही है तो पहले क्यों नहीं चले गए? और अगर आज भी पैदा हो रही जाने का मन है तो मैं दावा करता हूँ आपके लिए इंतजाम करवाने की मुहिम मैं छेड़ूंगा। कहाँ जाना है आपको, पाकिस्तान या बांग्लादेश? वैसे उम्मा अगर काम करती है आपकी तो दुनिया के किसी भी इस्लामिक कंट्री में गुहार लगाइए, अगर आपकी उम्मा रियल है तो आपको एक्सेप्ट कर लिया जाएगा, और अगर आपको एक्सेप्ट नहीं किया जाता तो समझ लीजिए कि किस फेक प्रोपेगेंडा, आइडियोलॉजी, भाईचारा, उम्मा, किसके ऊपर आप भरोसा कर रहे हैं। सब कुछ फेक है, पूरी नींव ही फेक है। खैर, इस पूरी वीडियो का सार यह था कि चुनाव मजहबी बेसिस पर नहीं होना चाहिए, लेकिन अगर एक वर्ग कर रहा है तो दूसरे वर्ग को भी नहीं चूकना चाहिए, क्योंकि दूसरे वर्ग को भी उतना ही पूरा हक है। अगर एक को है तो दूसरे को भी है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ ये है कि अब इस देश में मजहब के आधार पर एक ऐसे नेता को मैं पैदा होते हुए और नहीं देख सकता जिसने जब एक बार वो पैदा हुआ, मुस्लिम लीग बनाई, जिन्ना बना, तो इन लोगों ने देश को दो टुकड़ों में बांट दिया, एक उधर बांग्लादेश, एक इधर पाकिस्तान।
हुआ, हैदराबाद को भी बांटने की पूरी कोशिश थी। अब ये लोग चाहते हैं कि एक और लीडर को मजहब बेसिस पे तैयार करें ताकि एक और टुकड़ा हम कर सकें। तो अगर हैदराबाद में रहने वाला व्यक्ति ताकत में आएगा तो आप सोच सकते हैं कि हैदराबाद को सबसे पहले अलग करने की वो प्लानिंग करेगा। तो ऐसे दीमकों से दूर रहिए, चुनाव को न्यूट्रल तरीके से चलाइए, वोट करिए, अपने विचारधारा को देखिए, अपनी आइडियोलॉजी, देश की सुरक्षा, सब कुछ ध्यान में रखते हुए वोट करिए। बस मेरा ये कहना है। और ये कोई ऐसी मांग नहीं है कि मैं किसी को पोलराइज करने की कोशिश कर रहा हूँ, नहीं, कोई पोलराइजेशन नहीं। देश की सुरक्षा, देश का विकास और सुरक्षा हर उस विचारधारा से जो देश को तोड़ने में आए दिन लगी रहती है और संलिप्त पाई जाती है। और बाकी बिहारियों से पढ़ा लिखा समझदार तो कोई है नहीं, ऐसे ही नहीं बिहार से मैक्सिमम आईएएस निकलते हैं, है ना। और अगर बिहारियों को मेरी बात समझ में आ गई हो तो और भी बिहारियों से शेयर करें। व्हाट्सएप पे एक बार लिंक डल जाएगी, फेसबुक पे एक बार आप लिंक शेयर कर देंगे तो अपने आप ही जनता समझदार है। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।